हाय मेरे जिगर के टुकड़ों, आज हम 2011 में आई मूवी हस्क को एक्सप्लेन करने वाले हैं। I hope you like it. Movie की स्टार्टिंग में हम फाइव फ्रेंड्स के ग्रुप को देखते हैं जो पिकनिक के लिए कहीं जा रहे होते हैं, जिनमें जॉनी, क्रिस, स्कॉट और एक लड़की नैथली और उसका बॉयफ्रेंड ब्रेन होते हैं। फिर आगे जब ये लोग एक मक्के के खेत से होकर निकल रहे होते हैं, तभी इनके कार के शीशे पर बहुत से कौवे अटैक कर देते हैं, जिससे इनकी कार का एक्सीडेंट हो जाता है और इनकी गाड़ी रोड से नीचे उतर जाती है। फिर आगे कुछ देर बाद जब इन लोगों को होश आता है, तब ये देखते हैं कि इनकी कार की हालत काफी खराब हो गई होती है, जिससे सब आगे का सफर नहीं कर सकते हैं। और जब स्कॉट कॉल करके मदद मांगने की कोशिश करता है तो नेटवर्क ना आने की वजह से उसकी कॉल कट हो जाती है। अब ये लोग इसलिए सुनसान इलाके में बहुत बुरी तरह से फंस गए होते हैं क्योंकि इन्हें वहाँ दूर दूर तक कोई दिखाई नहीं दे रहा था। तभी ये नोटिस करते हैं कि जॉनी वहाँ से गायब है। इस पर इन सभी को लगता है कि जॉनी मदद के लिए कहीं गया होगा। तभी ब्रेन को खेत की दूसरी तरफ एक घर दिखाई देता है, जिससे इन्हें लगता है कि जॉनी शायद मदद के लिए उसी घर में गया होगा। और फिर ब्रेन और स्कॉट उस मक्के के खेत से होते हुए घर की तरफ निकल जाते हैं। आगे कुछ दूर चलने पर इन्हें खेत के बीच में एक स्केयर क्रो मिलता है, जो देखने में बिल्कुल एक आदमी की तरह दिखाई दे रहा था। पर ये दोनों स्केयर क्रो की बॉडी पर ज्यादा ध्यान नहीं देते हैं, बल्कि स्कॉट उसी स्केयर क्रो के ऊपर चढ़कर वहां से निकलने का रास्ता देखने लगता है। वहीं स्कॉट को उस घर के अंदर लाइट जलती हुई दिखाई देती है। दूसरी तरफ नेथली जब अपनी कार के पास टहल रही होती है, तभी नेथली नोटिस करती है कि उसे कोई खेत के अंदर से देख रहा है, लेकिन जब नेथली भागकर उसकी तरफ जाती है तो उसे वहाँ कोई नहीं मिलता है, जिससे नेथली बहुत डर जाती है। और जब नेथली ये बात क्रिस को बताती है तो क्रिस उसकी बात पर ध्यान नहीं देता है। इधर स्कॉट और ब्रेन जब उस घर के अंदर जाकर देखते हैं तो इन्हें ये घर काफी ज्यादा पुराना लगता है और इस घर की हालत भी काफी ज्यादा खराब होती है। वहीं स्कॉट जब घर के मालिक को आवाज लगाता है तो उन्हें वहाँ कोई भी जवाब नहीं देता है। और जब ये दोनों लोग घर के ऊपर जाते हैं तो इन्हें एक कमरे से किसी चीज की आवाज सुनाई देती है और उस कमरे में देखने पर इन्हें जॉनी मिलता है जो बहुत ही बुरी हालत में होता है। फिर ये देखते हैं कि जॉनी के हाथ की उंगलियों में कीलें घुसी हुई होती हैं और उसके पूरे शरीर से ब्लड निकल रहा होता है। और इस कमरे में जॉनी स्केयरक्रो के लिए मास्क सील रहा होता है। तभी वहाँ लाइट चली जाती है। वहीं दूसरी तरफ नेथली जब फिर से उस जगह पर चेक करने के लिए जाती है तो उसे वहाँ एक स्केयरक्रो जमीन पर पड़ा हुआ मिलता है। और जब नेथली उस स्केयरक्रो का मास्क हटाती है तो उसके अंदर एक इंसान की बॉडी को देखकर नेथली हैरान हो जाती है और फिर फटाफट वहां से निकलकर क्रिस को सारी बात बताती है। लेकिन क्रिस भी उस स्केयरक्रो को सीरियसली नहीं लेता है। वहीं नेथली समझ जाती है कि यहाँ कुछ तो गड़बड़ है, इसलिए नेथली अकेले ही ब्रेन के पास जाने के लिए वहां से निकल जाती है। आगे नेथली ब्रेन को ढूंढते हुए खेत के अंदर जा रही होती है और क्रिस भी उसके पीछे पीछे आ रहा होता है। तभी कोई नेथली पर अटैक कर देता है और उसे अपने साथ लेकर जाने लगता है। वहीं नेथली के चीखने की आवाज ब्रेन और स्कॉट भी सुन लेते हैं। इसके बाद ब्रेन भागता हुआ खेत के अंदर चला जाता है और स्कॉट उसी घर के पास रुकता है।
वहीं जंगल के अंदर हड़बड़ी में क्रिस ब्रेन से टकरा जाता है और फिर दोनों मिलकर नेथली को ढूँढने लगते हैं। वहीं ब्रेन और क्रिस को नेथली को ढूंढते ढूंढते खेत के अंदर ही रात हो जाती है और फिर आखिरकार इन्हें नेथली मिल जाती है, जिसे किसी ने बहुत बुरी तरह से मारकर उसकी डेड बॉडी को स्केयरक्रो की जगह उल्टा लटका दिया था। ये देखकर ब्रेन नेथली के पास जाता है, तभी कोई नेथली के पैरों पर बंधी हुई रस्सी को खींचने लगता है। तभी ब्रेन ये देखकर उस क्रीचर की तरफ़ भागता है। वहीं क्रिस जो नेथली की डेड बॉडी के पास खड़ा होता है तो उसे अपने पास अजीब तरह की आवाज़ें सुनाई देने लगती हैं और साथ ही क्रिस को नेथली की डेड बॉडी में कुछ गड़बड़ नज़र आती है, जिससे क्रिस डरकर वहाँ से भागकर स्कॉट के पास पहुँच जाता है और स्कॉट को सारी बात बताता है। इधर ब्रेन नेथली की बॉडी को उठाकर उस खेत से बाहर निकलने लगता है, पर तभी एक स्केयरक्रो ब्रेन पर अटैक करके नेथली की डेड बॉडी को अपने साथ ले जाने लगता है। दरअसल ये वही स्केयरक्रो होता है जिसे हमने मूवी की शुरुआत में देखा था। इसी दौरान ब्रेन बिना डरे उस स्केयरक्रो को पकड़ लेता है, लेकिन ब्रेन के पकड़ते ही वो स्केयरक्रो बिल्कुल बेजान हो जाता है और यहाँ ब्रेन को समझ पाता कि उससे पहले एक और स्केयरक्रो पीछे से ब्रेन को चाकू मारकर निकल जाता है। इसके बाद ब्रेन जख्मी हालत में वहाँ से निकलकर स्कॉट के पास पहुँच जाता है, जहाँ वो स्केयरक्रो फिर से अटैक कर देता है। यहाँ स्कॉट और ब्रेन नोटिस करते हैं कि ये स्केयरक्रो इस खेत के बाहर नहीं आ पा रहा होता है और साथ ही ये लोग नहीं समझ पा रहे होते हैं कि इनके साथ क्या हो रहा है और फिर ये लोग यहाँ से बाहर निकलने के बारे में सोचने लगते हैं। इसके बाद ब्रेन और स्कॉट इस जगह से निकलने के लिए कुछ जुगाड़ करते हैं और जब ये दोनों उस घर की गैराज में जाते हैं तो इन्हें वहाँ बहुत सी पुरानी खटारा कार खड़ी हुई मिलती है। पर ब्रेन उन कार को सही से चेक करता है तो उसे वहाँ एक सही सलामत कार भी मिल जाती है। और जब स्कॉट कार को स्टार्ट करने के लिए उस गैराज के अंदर चाबी ढूंढ रहा होता है, तभी स्कॉट को वहाँ एक स्केयरक्रो की डेड बॉडी दिखाई देती है, जिसके पास जाते ही वो स्कॉट पर अटैक कर देता है। लेकिन स्कॉट किसी तरह खुद को बचा लेता है। लेकिन तभी स्कॉट को कुछ विजन्स आने लगते हैं, जिसमें स्कॉट एक आदमी को अपने बड़े बेटे को एक सुअर को काटना सिखा रहा है। लेकिन उसके छोटे बेटे को उसमें बिल्कुल भी इंटरेस्ट नहीं होता, इसलिए वो आदमी अपने छोटे बेटे को हमेशा पेलता रहता है। पर तभी ब्रेन स्कॉट को होश में लेकर आता है। इधर हम क्रिस को उसके घर के अंदर कुछ छानबीन करते हुए देखते हैं, जहाँ उसे एक कार की चाबी मिल जाती है, पर तभी अचानक क्रिस के पीछे से कोई निकल जाता है और जब क्रिस उसका पीछा करता है तो वो कोई और नहीं बल्कि नेथली होती है, जो कि अब मरने के बाद एक सोल की तरह बर्ताव कर रही होती है। और फिर नेथली उसी कमरे में जाती है जहाँ हम लोगों ने जॉनी को एक स्केयरक्रो का मास्क बनाते हुए देखा था। वहीं नेथली क्रिस के सामने ही अपनी उंगलियों में कीलों को घुसाने लगती है और अपने लिए एक स्केयरक्रो मास्क सिलने लगती है। वहीं क्रिस नैथली का ये रूप देखकर बहुत डर जाता है और वहाँ से निकलने के लिए दरवाज़ा खोलने लगता है, पर दरवाज़ा ब्रेन और स्कॉट के भी कोशिश करने पर नहीं खुलता, इसलिए क्रिस उस कमरे की खिड़की से कूदकर बाहर निकलने की सोचता है। लेकिन नैथली क्रिस को वहाँ से निकलते हुए देख लेती है और फिर उस खिड़की को अपनी आंखों से ही बंद कर देती है, जिससे क्रिस की उंगलियां खिड़कियों में ही दब जाती हैं और क्रिस जख्मी होकर नीचे गिर जाता है। आगे जब ब्रेन फिर से उस कमरे में नैथली को देखने जाता है तो उसे कमरे में नैथली नहीं मिलती। अब ब्रेन को नैथली की चिंता होने लगती है क्योंकि ब्रेन नैथली को बहुत ज्यादा प्यार करता था, इसलिए ब्रेन अब नैथली को लिए बगैर यहाँ से नहीं जाना चाहता था। वहीं क्रिस जब ब्रेन को चलने के लिए बोलता है तो ब्रेन उसकी बात नहीं सुनता। इसके बाद स्कॉट जब घर से बाहर निकल कर आता है तो उसे फिर से विजन्स आने लगते हैं, जिसमें स्कॉट को खेत के किनारे उसी आदमी का छोटा लड़का दिखाई देता है। और जब स्कॉट उस लड़के के पीछे जाता है तब स्कॉट देखता है कि उस लड़के ने अपने बड़े भाई को मारकर उसे एक स्केयरक्रो बना दिया है। लेकिन तभी स्कॉट अपने विजन से बाहर निकलता है तो वो खुद को खेत के बीच में देखता है, जहां एक स्केयरक्रो उस पर अटैक कर देता है और स्कॉट को उल्टा लटका देता है। और जब वो स्केयरक्रो स्कॉट को मारने ही वाला होता है तभी ब्रेन वहां आकर स्कॉट को बचा लेता है। और फिर स्कॉट ब्रेन को अपने विजन्स के बारे में बताता है कि मुझे विजन्स में कुछ लोग दिखाई देते हैं। तभी वहाँ क्रिस आ जाता है और वो ब्रेन से कहता है कि मैंने अभी नैथली को घर के अंदर देखा। इतना सुनकर ब्रेन तुरंत ही घर के अंदर चला जाता है। इसी बीच क्रिस स्कॉट को वहाँ से चलने के लिए कहता है, पर स्कॉट क्रिस की बात नहीं मानता और वो क्रिस के पास से उठकर ब्रेन के पास चला जाता है। आगे ब्रेन और स्कॉट जब एक कमरे में जाते हैं तो उन्हें वहाँ एक डेड बॉडी मिलती है जिसके हाथ में एक शॉटगन होती है। तभी ब्रेन उस शॉटगन को उठा लेता है। दूसरी तरफ क्रिस किसी तरह से उस गाड़ी को स्टार्ट कर लेता है, जिसकी आवाज ब्रेन और स्कॉट को भी आती है और फिर दोनों भागते हुए गाड़ी के पास जाते हैं और क्रिस को रोकने की कोशिश करते हैं, पर क्रिस उनकी कोई बात नहीं सुनता और गाड़ी को बहुत स्पीड से खेत के बीच से लेकर भागने लगता है। लेकिन जब क्रिस खेत के बीच से गाड़ी को लेकर जा रहा होता है तभी एक स्केयरक्रो उसकी गाड़ी पर अटैक कर देता है, जिससे उसकी गाड़ी का एक्सीडेंट हो जाता है। और जब क्रिस गाड़ी से बाहर निकलने की कोशिश करता है तो उस पर दो स्केयरक्रो अटैक कर देते हैं। वहीं इसी हाथापाई में क्रिस एक स्केयरक्रो का मास्क निकाल कर देखता है तो वो कोई और नहीं बल्कि इनका फ्रेंड जॉनी होता है। इसी दौरान ब्रेन भी वहां आ जाता है और फिर ब्रेन एक स्केयरक्रो पर गन पॉइंट करके क्रिस को वहां से जाने के लिए कहता है। पर जब ब्रेन देखता है कि उसके सामने वाला स्केयरक्रो और कोई नहीं बल्कि नैथली है तो ब्रेन को लगता है कि नैथली उस पर अटैक नहीं करेगी, लेकिन नैथली ब्रेन पर अटैक करके उसे मार देती है। इधर स्कॉट को फिर से वही लड़का दिखाई देता है जो अपने भाई को मारने के बाद घर में उसी कमरे में जाता है और एक स्केयरक्रो मास्क बनाकर अपने भाई को पहनाकर उसे एक स्केयरक्रो बना देता है। और जब स्कॉट होश में आता है तब वो क्रिस को खेत से बाहर आता हुआ देखता है, जो काफी डरा हुआ होता है, लेकिन ब्रेन उसके साथ नहीं होता।
जिससे स्कॉट समझ जाता है कि उसे भी स्केयरक्रो ने मार दिया है। अब धीरे धीरे स्कॉट को वहाँ की सारी कहानी समझ आ जाती है। वो क्रिस को बताता है कि हम दोनों को सिर्फ खेत के अंदर जाने से खतरा है, क्योंकि वो स्केयरक्रो खेत से बाहर नहीं आते हैं और वो स्केयरक्रो एक बार में सिर्फ एक आदमी पर ही अटैक करते हैं और फिर वो आदमी खुद चलकर घर के अंदर जाता है और खुद के लिए मास्क सिलकर चला जाता है। लेकिन इस दौरान वो किसी पर अटैक नहीं करता और ये लोग इस बारे में बात कर ही रहे होते हैं, तभी वहाँ ब्रेन स्केयरक्रो के बस में होकर आता है और सीधे उसी कमरे में जाकर अपने लिए मास्क सिलने लगता है। इधर स्कॉट सब कुछ जाने के बाद क्रिस से कहता है कि हमें बचने के लिए इस जगह को ही खत्म करना होगा, इसलिए स्कॉट क्रिस के साथ मिलकर पूरी जगह में पेट्रोल डालने लगता है और जब ये दोनों लोग पेट्रोल डालते हुए खेत के बीच में पहुंचते हैं तभी ब्रेन जल्दी से वहां आकर क्रिस पर अटैक कर देता है। इस पर क्रिस स्कॉट को वहां से जाने के लिए कहता है, पर ब्रेन क्रिस को मार देता है। लेकिन इसी दौरान क्रिस ब्रेन के मुंह से उस मास्क को हटा देता है, जिससे ब्रेन बेजान होकर जमीन पर गिर जाता है। दूसरी तरफ स्कॉट पूरे खेत को जलाने के लिए जब पेट्रोल छिड़क रहा होता है तो उस पर एक स्केयरक्रो अटैक कर देता है, जिससे वो बेहोश होकर वहीं गिर जाता है। जब स्कॉट होश में आता है तब वो क्रिस को उल्टा लटका हुआ देखता है। वहीं एक स्केयरक्रो क्रिस को लगातार मार रहा होता है और जब वो स्केयरक्रो स्कॉट की तरफ बढ़ने की कोशिश करता है तो क्रिस जो अभी भी जिंदा होता है वो उस स्केयरक्रो को पकड़ लेता है और स्कॉट को वहां से जाने के लिए कहता है। आगे स्कॉट उस खेत से भागते हुए निकलने ही वाला होता है, पर स्कॉट जख्मी होने की वजह से खेत से बाहर निकलने से पहले ही बेहोश होकर जमीन पर गिर जाता है। इसी दौरान वहां हम एक गाड़ी को देखते हैं जिसमें कई लोग भी होते हैं और वो स्केयरक्रो उस गाड़ी को देखकर बेजान होकर जमीन में लेट जाता है, जिससे वो उन लोगों को भी अपना शिकार बना सके। और फिर इसी के साथ ये मूवी यहीं एंड हो जाती है। हमारे चैनल को ऐसे ही प्यार देते रहिए। चलो जल्दी से कमेंट करके बताओ आपको मूवी कैसी लगी। लाइक और शेयर करना मत भूलना। होप आपको मूवी की एक्सप्लेनेशन पसंद आई होगी। I love you guys.